Everyone Daily Grow YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हम शिक्षकों को पता ही है कि अभी 15 जनवरी 2021 तक हमारे जो निष्ठा ट्रेनिंग्स के 18 मॉड्यूल्स हैं वो ख़त्म हो जाएँगे, पूरे हो जाएँगे, कंप्लीट हो जाएँगे। उससे पहले ही यानी कि एक जनवरी से लेकर के इकतीस मार्च तक हमें 25 प्रशिक्षण पूरे और करने तो इनमें से आपको 8 जनवरी तक 8 जनवरी 2021 तक दो प्रशिक्षण करने हैं, जिनमें से कोर्स वन बच्चों की भाषा स्कूल वर्सेस घर। तो इसमें जो भाग एक है बच्चों के घर की भाषा, और उसमें जो भी प्रश्नोत्तरी प्रयोग की गई है उस प्रश्नोत्तरी को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही आपको इस ट्रेनिंग का लिंक भी इस वीडियो में मिल जाएगा, जिससे कि आप उस लिंक के माध्यम से सीधे प्रशिक्षण पर पहुँच सकें दीक्षा ऐप के द्वारा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, और इस वीडियो में सिर्फ प्रश्नोत्तरी को हमने शामिल किया, आपको पूरा भाग अपना प्रशिक्षण जरूर कर लेना है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ से ये प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, जैसा कि जो प्रशिक्षण पच्चीस ट्वेंटी फाइव प्रशिक्षण होने हैं इकतीस मार्च तक, उनमें से ये पहला प्रशिक्षण है और इसका जो टाइटल है वो ऑलरेडी आप देख चुके हैं। तो प्रश्न है, तुलसा अपने घर की भाषा जो उसके घर में प्रयोग हो रही है मगही में बात कर रही थी, आपके अनुसार शिक्षक ने तुलसा को ठीक से बात करने की सलाह क्यों दी थी? दिए गए विकल्पों में से चुनना है। तो चार विकल्प हैं, उनमें से आपको एक यानी कि सही विकल्प चुनना है। तुलसा ऐसी भाषा इस्तेमाल कर रही थी जो स्कूल की नहीं है, तुलसा ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रही थी जो देश में अमान्य है, तुलसा ने गलत वाक्य संरचना का इस्तेमाल किया था, तुलसा ने काफ़ी गलत या गंदी बात की थी। तो इसका जो सटीक उत्तर होना चाहिए वो पहला वाला होना चाहिए, यानी कि जो तुलसा ऐसी भाषा इस्तेमाल कर रही थी जो स्कूल की भाषा नहीं थी, इसलिए अध्यापक ने उनको यानी कि तुलसा को ऐसी बात करने की सलाह दी, ठीक से बात करने की सलाह दी। तो ये पहला वाला जब हम पार्ट देख रहे हो उसका ये चौथा नंबर पॉइंट है जिसमें तैंतीस हैं, तो उनमें से पहले में ये प्रश्न है, इसको सबमिट करते हैं।
तुलसा स्कूल में इस्तेमाल या मान्य भाषा का इस्तेमाल नहीं कर रही है। ये स्थिति दे।
तो ये अब यहाँ पे दूसरा प्रश्न यानी भाग एक का जो पॉइंट्स हैं इसमें छोटे-छोटे भाग हैं, भाग एक के अंतर्गत तैंतीस भाग में से नवा भाग का प्रश्न है। और यहाँ पर है तुलसा के अनुभव के आधार पर हम बच्चों की भाषा, घर की भाषा और स्कूल की भाषा में के बारे में क्या कह सकते हैं, तो इसको हम लोग देखते हैं यहाँ से। पहला प्रश्न यहाँ पर दिया है कि घर में और स्कूल में इस्तेमाल की जाने वाली भाषा अक्सर अलग होती है, ये बिल्कुल सही बात है। दूसरी बात है स्कूल की भाषा हमारे घर के मुकाबले ज़्यादा औपचारिक होती है, ये भी बात बिल्कुल सही है। दोनों ही भाषा बिल्कुल एक जैसी, एक ही तरह से इस्तेमाल की जाती है, ऐसा संभव नहीं है। फिर नेक्स्ट चौथा, स्कूल की भाषा किताबों की भाषा से काफ़ी प्रभावित होती है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे हम एक, दो और चार विकल्पों को सही करते हैं, एक, दो और चार। अब करते हैं इसको सबमिट।
पहला, दूसरा और चौथा विकल्प सही लग रहे हैं।
तो यहाँ पे ये जो पार्ट है तैंतीस जो छोटे छोटे भाग हैं उनमें से चौदह नंबर पर ये प्रश्न है, आपके अनुसार ऐसा क्या क्यों हुआ होगा। मतलब इससे पहले का जब आप पार्ट प्रशिक्षण में कर रहे होंगे तो जब उसको आप समझेंगे अच्छे से तब इस इन प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे, इस प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। तो यहाँ से ये विकल्प जो आपको पांच दिए गए हैं, किताबें काफ़ी मानक और अकादमिक होती हैं, अकादमिक भाषा का इस्तेमाल करती हैं, किताबों की भाषा काफ़ी औपचारिक और विषय केंद्रित होती है, किताबों में रोज़मर्रा में इस्तेमाल होने वाले आम शब्द नहीं होते हैं, शबनम ने किताब में दी हुई परिभाषाओं को ठीक से याद नहीं किया होगा, शबनम को बाष्पीकरण और संघनन की अवधारणा ठीक से समझ नहीं आई होगी। तो यहाँ से प्रशिक्षण के अनुसार या जो इससे पहले वाला जो भाग आपने प्रशिक्षण किया यानी कि तेरह नंबर का, तो वहाँ से जो निकल के आता है वो पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीन विकल्प यहाँ से सही होते हैं। अब इसको सबमिट करके देखते हैं।
हमें लगता है कि पहला, दूसरा और तीसरा विकल्प सही है। कि शबनम की भाषा को स्कूल में स्वीकृति नहीं मिलती है, जिससे उनके सीखने पर बुरा असर पड़ता है। घरों में इस्तेमाल होने वाली भाषा स्कूल में इस्तेमाल हो रही भाषा से काफी अलग हो सकती है। किताबों में काफी अकादमिक, औपचारिक और विषय केंद्रित या तकनीकी शब्दों का इस्तेमाल होता है। बच्चे अपने वातावरण में अलग-अलग भाषा के आदान-प्रदान से एक ही समय पर एक से अधिक भाषा सीख पाते हैं।
तो यहाँ से आपने इस भाग में जो कि आप देख पाए कि यहाँ पर टोटल थर्टी थ्री छोटे छोटे पार्ट्स थे और उनमें से जिस पार्ट्स में भी प्रश्न पूछा गया उस प्रश्न को हमने इसमें शामिल किया। तो इस वीडियो को आपको देखना ज़रूरी है। इसके बाद में अगले पार्ट में जो भी प्रश्न शामिल किए जाएंगे, किए गए हैं, उन सभी को हम इस वीडियो में अगले वीडियो में देखेंगे, इसलिए आप नेक्स्ट वीडियो का वेट ज़रूर करें।